credai natcon 2024 Sydney Australia और बातचीत की शुरुआत करते हैं हम प्रेसिडेंट credai Boman Irani साहब से। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका CNBC Awaaz पर। तो पहला सवाल यूजुअली यही, वाई ऑस्ट्रेलिया?
Vipin ji, आप आप यहाँ पे आए हैं, तो आपके दर्शक भी ये आजू बाजू के एरिया अगर देखें तो उन्हें पता चलेगा कि सिडनी जो है वो काफ़ी हद तक आ, बड़ी अच्छी तरह से डेवलप हुई है। जैसे कल हम मिनिस्टर के साथ आ रहे थे तो मैंने मिनिस्टर साहब को दिखाया कि देखिए यहाँ पे जो टाउन प्लानिंग जिसे कहते हैं, जहाँ पे ये पीछे हमारे जो इतना बड़ा ग्रीन ओपन स्पेस है उसके आगे ये सारी बिल्डिंग है, पर उससे ज़्यादा यहाँ के जितने सड़कें हैं वो कहीं पे बिल्डिंग के ऊपर से जाते हैं तो कहीं पे बिल्डिंग उनके ऊपर बनाई गई है।
हम्म
तो ये इस तरह की जो प्लानिंग है हमारी सिटीज़ को ज़रूरत है ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा जो स्पेस को यूटिलाइज़ कर रहे हैं उसको ज़्यादा अच्छी तरह से यूटिलाइज़ कर सकें और फिर ही इस तरह के बड़े जो कम्युनिटी स्पेसेस हम जिसे कहते हैं वो बना सकें।
हम्म हम्म
आप यहाँ पे नीचे चले हो तो वहाँ पे आप ज़रूर आपके दर्शकों को दिखाइए कि किस तरह से वो पूरी पूल प्लान की गई है और कितने बच्चे आके वो पूल में, छोटी सी पूल है बट उसमें मज़ा करते हैं।
राइट हम्म
आजू बाजू एक पूरा ट्रैक बनाया गया है, उसके आगे एक पूरा स्टेडियम जैसा बनाया गया है जहाँ पे इवेंट्स होते हों।
हम्म
सिटी को वाइब्रेंट करने के लिए सिर्फ अच्छे आ, सड़क या अच्छे गार्डन नहीं होने, कम्युनिटी स्पेस जिसे कहते हैं वो होने चाहिए।
हम्म
और हमारी जो रेकी करने टीम आई थी, आप तो जानते हो मैं इतना फ्लाई करना पसंद नहीं करता, लेकिन जो रेकी करने टीम आई थी उन्होंने मेरे को ये बताया कि आप टाउन प्लानिंग का हर वो पॉइंट जो आप सिटीज़ में, हमारे फ्यूचर सिटीज़ में बनाना चाहते हो वो यहाँ पे दिखेगी।
हम्म
और Vipin जी आपको मालूम ही होगा कि we will be urbanised, up to 65% of our country will live in urban areas by 2060.
right.
तो आप देख सकते हैं कि when 1.4 billion के 65% सिटीज़ में आएंगे तो सिटीज़ पे किस तरह की एक एक एक, एक लोड आएगा।
हम्म
एक बात तो ये है कि बहुत सारी सिटीज़ बनने वाली है इंडिया में। दूसरा ये है कि जो सिटीज़ बन रही है उनमें भी प्लानिंग इस तरह से होना चाहिए जिससे let's say for the next hundred years cities जो बनती है वो आजकल के लिए तो नहीं बनती, नेक्स्ट हंड्रेड ईयर्स के लिए प्लानिंग हो।
hmm
प्लस सिडनी में at this point of time weather सबसे बेस्ट होता है। यहाँ पे English is the common language, तो लोगों को इंटरेक्ट करने में अच्छा होता है। तो एक तो डेवलपमेंट, टाउन प्लानिंग, वेदर, खाना यहाँ पे अच्छा मिल जाता है। इतनी बड़ी आपकी आईसीसी जो वेन्यू है उसमें आपने देखा होगा किस तरह से ईज ऑफ ऑपरेशन से हम पूरा इवेंट कर रहे हैं। इसके पीछे जो so basically overall this was the right place for us. लोगों की सीख means people can learn over here, people can interact with each other comfortably.
hmm
जितने होटल्स है सब वॉकिंग डिस्टेंस पे हैं।
हम्म
आपने एक भी दिन मीन्स टैक्सी पकड़ के तो यहाँ पे आए नहीं होंगे, होटल से दस कदम चले और ये आईसीसी सेंटर में आ गए।
राइट
So all of this leads to a good homogeneous mix which is important अच्छा एक कॉन्फ्रेंस करने के लिए। और हमारे आ, हमारे आपके दर्शकों को तो पता ही है कि हम हर साल एक natcon करते हैं।
हम्म।
वो natcon के दो तीन रीजंस होते हैं जो हम why we do it in a country outside. एक तो होता है वो कंट्री की जो नेचुरल ब्यूटी है, जो नेचुरल डेवलपमेंट है वो देखें। दूसरा, हमारे मेंबर्स को एक अच्छा बॉन्डिंग का चांस दें ताकि वो एक नए जगह में आए, नए you know ज़रिए से और ज़्यादा कुछ करने को हो ना, और उसके उसके साथ शाम को या ड्यूरिंग द कॉन्फ्रेंस अलग अलग टेबल पे बैठ के एक दूसरे से इंटरेक्ट कर सके, एक दूसरे की अच्छी चीज़ें सीख सके।
हम्म।
और लास्ट आपने जो स्पीकर्स की क्वालिटी देखी, आज भी आप देखोगे तो एआई पे, स्टूडेंट हाउसिंग पे, ये सारी जो चीज़ जो हमारी रिक्वायरमेंट है उसे एक साथ लोगों के पास ले जाने के लिए हम इस तरह की कॉन्फ्रेंस करते हैं, and that we prefer to do it in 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 different places.
Right. आपने इंफ्रास्ट्रक्चर की बात की, तो आपकी जो रिपोर्ट है इस साल कॉलियर्स के साथ, उसमें भी जो one of the main pillars की जैसे हमें आगे जाना है और विकसित भारत की तरफ जाना है, इंफ्रास्ट्रक्चर शायद मेन रहेगा। लेकिन जो हमारी करंट एग्जिस्टिंग सिटीज़ है लाइक मुंबई, दिल्ली, क्या आप उनमें उसी इंफ्रास्ट्रक्चर को थोड़ा ट्विस्ट करने की बात कर रहे हैं या हमें नए अर्बन सेंटर्स चाहिएंगे, जैसा आप कह रहे हैं कि सिक्सटी परसेंट पॉपुलेशन अब अर्बन एरिया में है?
दोनों चाहिए विपिन भाई। मुंबई में पर्टिकुलरली मैं आपको वेरी हैप्पीली कह सकता हूँ कि जिस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर बूस्ट दिया जा रहा है, यही तरह की इंफ्रास्ट्रक्चर बूस्ट हर वो सिटी में जो ऑलरेडी वहाँ पे लोग रह रहे हैं उसमें होनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
दूसरा, नई सिटीज़ बननी चाहिए और वो नई सिटीज़ जो बनेंगी उसे एक नए तरीके से सोच के, एक नए तरीके से इंटरनेशनल आर्किटेक्ट्स को इनवाइट करके, टाउन प्लानर्स को इनवाइट करके उसकी जो प्लानिंग होती है वो होनी चाहिए। बट मैं गर्व से कह सकता हूँ आपको, मुंबई जिस तरह से इंफ्रास्ट्रक्चर पे ध्यान दे रहा है आज की तारीख में, वो कोस्टल रोड बोल दो आप, मेट्रो रेल्स बोल दो आप, आ, वो अंडरग्राउंड टनल्स जो बन रहे हैं बिटवीन थाने एंड बोरीवली बन रहे हैं, ये तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर का जो बूस्ट है, मैं तो चाहता हूँ बस ये और कुछ होना हो, ये मॉडल को सारी सिटीज़ में ले जाइए और वहाँ पे इस तरह का बूस्ट दीजिए। आप देखेंगे cities become economic drivers of of the nation, है ना।
hmm.
तो उससे जो बूस्ट आएगा वो इतना ज़ोरदार बूस्ट आएगा and we will all see the, एक तो India is on a growth path, आप चाहो तो इसे रोक नहीं सकते हो। हमारी जो पॉपुलेशन की रिक्वायरमेंट है उसी में हमारी ग्रोथ होगी। मैंने ये बहुत बार कहा और कल आ, आ, मंत्री जी से भी आप, आपको ध्यान होगा तो मैंने कहा अमेरिका में करीबन 21.4% of the GDP is driven by real estate. उसके बाद आता है चाइना, तो of course is there only, मैं चाइना का नाम नहीं लेता हूँ। ऑस्ट्रेलिया में करीबन सेवन परसेंट है, यूके में करीबन बारह टके हैं और जर्मनी शायद एक और है जहाँ पे सत्रह अठारह टके हैं।
हम्म।
तो अगर इस तरह की बूस्ट आपको इंडिया में भी चाहिए, और नीलकंठ जी का, नीलकंठ मिश्रा जो आए थे, उन्होंने भी आपको रिपोर्ट में बताया, Real estate अच्छी चलेगी तो आपकी ग्रोथ जो है जीडीपी की वो काफ़ी ज़ोरदार होगी।
हम्म।
तो बस इंफ्रास्ट्रक्चर पे हमें हमें तीन चीज़ पे डिपेंड करना पड़ता है। एक तो लैंड अवेलेबिलिटी, उसके बाद जिसे कहते हैं ईज ऑफ ऑपरेशन, मैं आपको सिंप्लीफाई करके बोल रहा हूँ, और लास्ट इज गवर्नमेंट से लास्ट माइल कनेक्टिविटी।
हम्म।
आप ये तीन चीज़ दे दो और आप मानो कि हमारे डेवलपर फ्रेटर्निटी जो है, credai के जो फ्रेटर्निटी है, मैं उनकी तरफ से आपको अश्योरेंस देता हूँ कि we will be able to add to the GDP and will be able to create जो फ्यूचर सिटीज़ हैं वो हम आपको क्रिएट करके, आपके लिए क्रिएट करके ले आएंगे। और एक और विपिन जी आपको कह देता हूँ, ये डेवलपमेंट और डेवलपर्स पे एक पास्ट का एक क्लाउड है, लेकिन रेरा के आने के बाद आप भी खुद you know you are following so many issues, आपने देखा होगा कितनी सारी चीज़ों में परिवर्तन आ गया।
हम्म।
आज की तारीख में आप जो प्रॉमिस करते हो वो आप देते हो, टाइम से देते हो, आप उसमें कॉस्ट का कोई एस्केलेशन कर नहीं सकते, और इससे जो real estate की रिक्वायरमेंट है वो इतनी बढ़ गई है।
हम्म।
आ, पहले लोगों को real estate में इन्वेस्टमेंट करने का डर लगता था कि मैं इसको जानता हूँ तो ही। आज की तारीख में it has become an investment avenue and Indians by nature आपने देखा होगा we are very touch and feel people. तो gold and real estate, 60% of Indian family wealth has been created out of these two assets and largely it is real estate.
Right. Right, तो ये तो मैक्रो पिक्चर हो गई, अब थोड़ी माइक्रो की बात कर लेते हैं।
जी।
सो दो तीन साल से पार्टी जारी है एंड इट्स गुड, लेकिन now coming to the current scenario थोड़ा सा ग्लूमी है इन टर्म्स ऑफ uh, पूरी ग्लोबल सिचुएशन है, सोशियो इकोनॉमिक इश्यूज हैं, सारी चीज़ें। आपको क्या लगता है अगले छः महीने साल भर uh, जो नंबर्स अभी तक हम देखते आए हैं वो कंटिन्यू करेंगे या नहीं करेंगे, तो कौन से फैक्टर्स उनके लिए रिस्पॉन्सिबल होंगे?
मुझे मुझे ऐसे लगता है कि real estate को क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखने से अच्छा है थोड़ा लॉन्गर पीरियड में देखना चाहिए।
हम्म।
सर्टन हिकअप्स जो आप बोलते हो वो तो आएंगे, आज की तारीख में है कि नहीं, I will give you another explanation.
राइट।
किसी ने कल मुझसे पूछा कि आपने अगर सितंबर के नंबर देखे, आप सॉरी अगस्त के नंबर देखे या लास्ट क्वार्टर के नंबर देखे तो थोड़े कम थे।
हम्म।
मैंने कहा कम थे, बट वो कम होने का रीज़न ये नहीं था कि there is cell में कोई uh, रुकावट आई है, इन्वेंट्री इनफ लॉन्च नहीं हो रही है, और अगर इन्वेंट्री इनफ लॉन्च नहीं होगी तो बिकेगी कहाँ से?
हम्म।
So that is where this gap is. लेकिन आपको मैं अश्योर कर करके दे सकता हूँ, और जितने रिपोर्ट्स हम पढ़ते हैं या जिस तरह से रिपोर्ट्स हम हम उसको जनरेट करते हैं, basis people, basis government, economy, basis global socio economic environment, आपको मैं अश्योर कर सकता हूँ कि आप जिसे पार्टी कहते हो ये लॉन्ग टर्म चलेगी।
हम्म।
मेरे हिसाब से if I had a looking glass I would say कि एटलीस्ट टेन ईयर्स इंडिया की ये स्टोरी को कोई रोक नहीं सकता। अब ये टेन ईयर में हम कहाँ पे हैं, दूसरे साल में हैं, पाँचवें साल में हैं, it's anybody's guess.
Hmm.
But ये जो डेवलपमेंट हो रहा है और जिसकी रिक्वायरमेंट है, ऐसे ही नहीं हो रहा है, we are not building on a hope, we are actually building on actual requirement.
hmm.
ये जो रिक्वायरमेंट की हम आज की तारीख में टेक केयर कर रहे हैं, इससे या ये जो चालू है ये करीबन 10 साल तक तो आपको चलेगा ही चलेगा।
राइट, तो अगर अलग-अलग सेगमेंट्स की बात कहें, लग्जरी, अल्ट्रा लग्जरी अभी तक तो बढ़िया चल रहा था, नाउ यू विल टेल कि थोड़ा सा लल वहाँ पे क्यों है। अफोर्डेबल थोड़ा कहीं पीछे था, लेकिन जो नंबर्स मैंने लेटेस्टली देखे उसमें यह है कि वहाँ पर सप्लाई बढ़ी है।
जी। जी।
डेफिनेटली डिमांड होगी तो सप्लाई बढ़ी, और हमें पता है कि वहाँ डिमांड है और वो हमेशा रहने वाली है।
जी। जी।
Mid segment is doing well off.
जी।
तो तीनों सेगमेंट के लिए आपका क्या मानना है?
पहले तो if you if you permit me, मैं आपको Real Estate की पूरी एक चार्ट देता हूँ। आप रेसिडेंशियल की बात करते हो, रेसिडेंशियल में भी फर्स्ट होम सेकंड होम होता है, other than affordable, mid mass, aspirational, premium and super premium, एक सेकंड होम्स कॉन्सेप्ट आता है। फिर आप देखेंगे तो there is there are so many other forms. Residential can not grow alone, तो आपको कमर्शियल डेवलपमेंट जो आज की तारीख में आप पढ़ते ही होंगे पूरे इंडिया में, so many companies are coming over there, और ये सारे जो हैं दे रिक्वायर ऑफिस स्पेस, तो ये ऑफिस कमर्शियल रिक्वायरमेंट जो है वो काफ़ी बढ़ गई है।
हम्म।
आपने वो रिपोर्ट की एक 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 पॉइंट आपको बताना चाहता हूँ, सौ मिलियन नए घर बनेंगे, हंड्रेड मिलियन होम्स की रिक्वायरमेंट है, और उसके आगे 2.8 बिलियन स्क्वायर फीट जो है वो कमर्शियल ग्रेड ए ऑफिस की रिक्वायरमेंट है। That is what the report at Colliers says to us. आप देखिए कि not only residential, not only commercial, फिर आता है वेयर हाउसिंग, फिर आता है हॉस्पिटैलिटी, फिर आता है हेल्थ केयर, फिर आता है आपका डेटा सेंटर्स, ये सारी चीज़ें जो हैं, फिर आपने वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के लिए जो रिपोर्ट बनाई गई थी वो भी देखा होगा।
हम्म।
टूरिज्म एक काफ़ी ग्रो होने वाला है, and even cities like Mumbai, जैसे आप सिडनी आते हो एक टूरिज्म भी देख सकते हो आप यहाँ पे, वैसे cities like Mumbai can also become tourism hubs, और उसकी जो स्पेशलिटी है उसे फोर फ्रंट में लाने की ज़रूरत है हमें।
हम्म।
तो ये सारी चीज़ें देखते मैं आपको बता सकता हूँ जहाँ पे कमर्शियल डेवलपमेंट अच्छा होगा या टूरिज्म की ग्रोथ ज़्यादा होगी तो वहाँ पे more and more real estate residential growth होगी। और ये ग्रोथ मेरे हिसाब से मुंबई मार्केट के बारे में पर्टिकुलर मैं बता सकता हूँ आपको, मिड मास और एस्पिरेशनल हाउसिंग जिसे कहते हैं, यानी एक करोड़ से ज़्यादा, क्योंकि मुंबई में affordability also is considered as one crore rupees, but एक करोड़ से लेके तीन करोड़ और फिर तीन से लेके सात करोड़, डिपेंडिंग आप मुंबई के कौन से माइक्रो मार्केट में हैं, वहाँ पे इसकी रिक्वायरमेंट हाईएस्ट है।
हम्म।
आपने अफोर्डेबल हाउसिंग के बारे में कहा तो मैं कह सकता हूँ आपको affordable housing is becoming a challenge only because government की एक तरह से जो रिक्वायरमेंट है वो अफोर्डेबल हाउसिंग है, लेकिन जो पॉलिसीज है they are not helpful for affordable housing. Just a simple example, आप जीएसटी जो है उसमें आप कहते हो कि वन परसेंट फॉर अफोर्डेबल हाउसिंग, उसका आपने डेफिनेशन कर दिया है सिक्सटी मीटर्स एंड नाइन्टी मीटर्स, यहाँ तक सब बराबर है।
हम्म।
उसके आगे आपने एक रिस्ट्रिक्शन लगा दी फोर्टी फाइव लैक्स की। अब फोर्टी फाइव लैक्स की रिस्ट्रिक्शन लगाने के बाद आप कोई भी सिटी में ये इस तरह के घर बनते हुए नहीं देख सकते। और फिर आप क्या करोगे, वो अफोर्डेबल हाउसिंग कॉन्सेप्ट जाने के लिए जो जिसे कहते हैं ना पिजन होल, जो पहले हुआ करता था, वैसे हम घर बनाना चालू करें।
हम्म।
That is not good for life.
और आज की तारीख में it is a right to life जिस पे हमें ध्यान देना चाहिए, और लोगों के लिए जो उनको पसंदित है, जहाँ पे वो अच्छा उनका एक फैमिली लाइफ जी सके, ऐसे घर बनने चाहिए। And do you know what the international data is for a good size home?
Hmm.
60 square metres. अब आप मुंबई के हैं, आप मुझे बता दीजिए 60 स्क्वायर मीटर्स का we have to go high rises, construction cost alone is not enough, उसके आगे आपको लैंड कॉस्ट देना है, उसके आगे आपको प्रीमियम्स देने हैं बीएमसी के, उसके आ, आपके आपको ब्याज भरना है। और हमने गवर्नमेंट को एक और चीज़ कही कि आपने 45 लाख का डेफिनेशन जो लाए थे, आपको मालूम है विपिन जी कौन से साल में लाए थे? 2017 में। आज 2024 है। बाय नेचुरल इन्फ्लेशन ये नंबर 75 लाख क्रॉस कर गया है।
हम्म।
तो you can not have that restriction. आपको रिस्ट्रिक्शन रखना चाहिए सिर्फ साइज़ के लिए, और वो साइज़ के अगर घर बनते हैं तो उसे आप अफोर्डेबल होम्स करके उसे जितनी आप इंकरेजमेंट देंगे उतनी दीजिए, तो उतने घर बनेंगे।
हम्म।
Finally all business rest on the fact that the developer और the business community और the investor has to make money, ये तो हम सब मानते हैं।
हम्म।
तो why not create the situation instead of जहाँ पे बोलते हैं सिर्फ लकड़ी, आप कैरेट भी हैंग करो, कैरेट हैंग करोगे तो ऐसे ही बढ़ोतरी आएगी।
हम्म।
If you are understanding my entire thing, but I can assure you India is on a growth path.
Right, right.
Prosperity जो आप खुद के आपके मीन्स क्या बोलते हैं फाइव टेन ईयर्स के फाइनेंशियल्स देख लीजिए, today what you are capable of getting, क्योंकि our pay scales have improved, people's ability जिसको कहते हैं to earn more money has improved, and people are able to risk free invest also in real estate, ये काफ़ी बढ़ गई है और इसकी वजह से जो है वो ग्रोथ आनी ही आनी है।
hmm. हाँ, अगेन थोड़ा मैक्रो पिक्चर आपने दिया, दैट इज़ फाइन, लेकिन अगर मैं थोड़ा अभी का देखूं, दूसरी तरफ जॉब कट्स भी हैं, थोड़ा ग्लूमी एनवायरनमेंट भी है, उसका कोई इम्पैक्ट आपको लगता नहीं आएगा?
मैं तो आपको I will give you the other side of the coin. Global socio economic जो सिचुएशन है, माइक्रो आने के पहले मैक्रो पे रहता हूँ एक minute. Global socio economic situation में आज की तारीख में यूएस में इलेक्शंस होने वाले हैं, more or less there is a prediction of what is going to happen.
हम्म।
अगर वो होगा तो China will get further pushed back by the US, heavy duty structures etcetera.
hmm.
तो डार्लिंग कंट्रीज कौन सी बनेगी?
इंडिया।
इंडिया बनेगी। Of course this entire eastern belt बनेगा, whether it's Indonesia, whether it's maybe Australia, Japan, Seoul, और all these cultures are more aligned with the Indian culture.
hmm.
India has, हमारे प्रधानमंत्री ने एक आई थिंक कल महाराष्ट्र रा ने भी कहा था शाम को कि एक चीज़ जो मोदी जी ने कर दी है वो इंडिया की पिक्चर जो है वर्ल्ड के सामने बहुत अच्छी तरह से रखी है।
हम्म।
So India is going to become the in a way super power. We are already the third largest economy by 2030, आप जानते ही हो।
हम्म।
तो we are already well on the way to do that. मैं नहीं मानता शॉर्ट टर्म ग्लूम को देखना चाहिए, थोड़ा लॉन्गर टर्म देखेंगे तो we will see a much brighter future.
हम्म।
और उसकी वजह से होम्स जो है, स्पेशली वेल बिल्ट या जिसे कहते हैं पर्पसफुली बिल्ट होम्स, इनकी बिक्री अच्छी होगी।
हम्म।
और मैंने आपको ऑलरेडी सेगमेंट बता दिया जो सबसे स्ट्रॉन्ग सेगमेंट रहेगा at least in the Mumbai market is between one and seven crore, one and three and three to seven, जिसे हम क्लासीफाई करते हैं mid mass and aspirational housing, ये सबसे ज़्यादा बढ़ेगी।
राइट, uh, क्योंकि आपने प्राइस सेगमेंट की बात की, लेकिन हिंदुस्तान में कुछ पॉकेट्स में जैसे कह रहे हैं तो सारे लोग रिपोर्ट्स में भी एक्सपर्ट्स भी बोल रहे हैं कि यहाँ थोड़ा प्राइस राइज हो गया या थोड़ा हीटअप हो गया, तो again this is market forces या फिर थोड़ा प्राइस पर कंट्रोल चाहिएगा?
I I don't like super increase in prices. और हमारी जितनी डेवलपर जिसे कहते हैं फ्रेटर्निटी है, वो ये समझ गई है कि velocity is the new premium. तो हम सब तो हमारे जितने मेंबर्स हैं उनको एक ही एजुकेट करते हैं कि देखिए आप एनपीवी देखिए या आईआरआर रिटर्न्स देखिए, don't look at money the old way कि मैंने अगर प्लॉट लिया दस लाख रुपए में और उसके ऊपर पाँच लाख रुपए कंस्ट्रक्शन किया और मैंने लेट से पचास लाख रुपए बेचा। आप बताओ कि दस लाख रुपए का घर लिया कब, प्लॉट लिया कब और उसके ऊपर कंस्ट्रक्शन कितने वक्त में किया और कितना फास्ट उसको चेंज, उसको सेल कर सके। क्योंकि हाईएस्ट प्राइस लेना इंपॉर्टेंट नहीं है, continuous supply and continuous sales की एक जो रिक्वायरमेंट है उस पर हम हमारे जितने डेवलपर्स हैं उनको ध्यान देना बोलते हैं। और रही बात मुंबई की, आ, मेरे हिसाब से इंफ्रास्ट्रक्चर की जो बूस्ट आई है उसकी वजह से ऑल ओवर इंडिया से भी इन्वेस्टमेंट्स आ रहे हैं इंडिया में, आ, मुंबई में।
हम्म। हम्म।
तो आप अगर मुझे पूछें तो माई डेटा शोज़ के बैंगलोर वाले, पूना वाले, दिल्ली वाले, केरला वाले मुंबई में फ्लैट ले रहे हैं। ऑफकोर्स अलग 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 प्राइस सेगमेंट्स में लेते होंगे, but we have got strong buyer base coming from the rest of the country.
हम्म।
ये अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है।
ठीक है, एट लास्ट मेरा सवाल ये कि हालांकि आपने मैक्रो पिक्चर पे ज़्यादा ध्यान दिया, दैट इज़ फाइन, लेकिन फिर भी अगर अगले दो क्वार्टर्स की बात करूं तो कहाँ देख रहे हैं चीज़ों को?
uh, देखिए, we are coming into Diwali.
हाँ हाँ।
Diwali is a prime time for, हम सब जो है uh, इस पे बहुत जोर देते हैं कि अच्छे दिनों में अच्छी चीज़ करनी चाहिए। uh, मैं तो देखता हूँ एक स्पाइक आएगा दिवाली के टाइम पे।
हम्म।
uh, अभी तो श्राद्ध चल रहे हैं, तो आफ्टर that Dussehra then Diwali, और ये पीरियड जो है in the Indian real estate sale जो होता है ये क्वार्टर में सबसे हाईएस्ट होता है। तो मैं तो मानता हूँ कि if you ask about our company, we will do extremely well in the coming quarter and all the जो इंडिकेशंस हैं हमारे सेल्स टीम जो हमको देती है, बस एक ही चीज़ हमें करना पड़ेगा, मोर लॉन्चेस करने पड़ेंगे ताकि we can take full advantage of this market.
ठीक है, thank you very much sir for talking and
Thank you Vipin ji and enjoy your stay in Sydney.
thank you, thanks for talking.
Thank you.